तो मैं ये दिया चला कर हमारे पुल्धान मंतरी श्री मोधी जी के साथ खड़ी हूँ, क्या आप भी? ताकि शामिल हो सके, इंसानियत के नाते एक दूसरे के साथ बन सके, शुप की कामरा कर सके और अशुप की खत्व होने की उमीद कर सके मैं अपने आपको बहुत भागेशाली मानती हूँ, कि मैं सनातन धर्म से हूँ सनातन धर्म ने हमें बहुत कुछ सिखाया है, एक इंसान होकर किस तरह इंसानी रूप में जिया जाए प्रकृती को किस तरह से सब्मान दिया जाए, ये सब हमारे पूर्व जोने वेदशास्त्रों में सिखाया है गलती सिर्फ हम लोगों से इतनी हुई, कि हम लोगों ने उस पे ज़्यादा धिहान नहीं दिया देश का राजा पिता तुल्ले होता है, और मैं आप सबसे निवेदन करती हूँ कि आप अपने देश की, अपने भारत वर्ष की, अपने हिंदुस्तान की परंपरा को जिन्दार रखें हमारा असली चरित्र क्या है, हम हिंदुस्तानी जो अपनी परंपराओं को भूलते जा रहे थे उनको फिर से जीवन्त करने का वक्त आया है, तो मैं आप सबसे प्रातना करूंगी कि अपने परधान मंतरी, अपने परधान सेवक, अपने राजा की बात का सम्मान करें, उनकी बात का मान रखें, उन्हें इस बात का गर्व दें, कि अगर वो हमारे साथ इस बुरे वक्त में खड़े हैं, तो हम भी अपने परधान मंतरी की बात सुन रहे हैं, हम भी अपने राजा की बात का अनुसरन कर रहे हैं जब भी हमारे प्राइम मिनिस्टर बात करते हैं तो बात होती है एकता की बात होती है सकारात्मक सोच की बात होती है साथ चल ले हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री मोदी जी ने सबसे पहले करमचारियों को पनी जान दाओ पर लगा करकर काम कर रहे हैं, अगर डॉक्टर नर्सforth अपना फरद निवा रहे हैं तो यह बहुत बड़ी बात है और जब भी आप किसी को appreciate करेंगे तो वो इंसान और ज्यादा मेनत से काम करेगा और ज्यादा लगन से काम करेगा और इंग्लेंड में जब ये खबर मैंने न्यूज में सुनी थी कि हिंदूस्तान ने इस तरह से अपने स्वास्ते करमचारी अपने डॉक्टर नर्स का अभी नंदन किया शंक नाद करके और बेल्स बजाकर तो एक गर्व महसूस हुआ कि हमारे हिंदूस्तान में हमारे स्वालिया बजाकर अभी नंदन करते हैं अपने नैशनल हैल्स सर्विस के जो भी डॉक्टर नर्स काम करते हैं उन सब का कि वो सब अपने जान दाओ पर लगा कर इस महामारी के वक्त जी जान लगा कर काम कर रहे हैं कि इसके पीछे हमारे प्रहान मंत्री की साइकॉलोजी उनका क्या सोचना है इस बारे में ये जो शंखनाद करना धन्यवाद करना इसके बहुत से फायदे बहुत सी इसके पीछे छूपी हुई बाते हैं जब आप किसी को एप्रिशेट करते हैं तो वो इनसान और जादा मेनत करता है वो वो एक खुशी का गर्व का एहसास होता ह जिसको आप धन्यवाद करते हैं उस इनसान को आप प्रेरिद करते हैं कि वो अपना काम और बेटर तरीके से कर सके दूसरा शंखनाद हमारे सनातन धरम की परमपरा है शुप की अशुप पर विजय का प्रतीक है शंखनाद से एक ऐसी पॉजिटिव वाइब्रेशर होती है जो कि हमारे आसपास के वातवरन को जो की चीजें हमें नहीं नजर आती है ऐसी बहुत सूक्ष्म नेगटिव वाइब्स होती हैं जो की हमें नहीं नजर आती जिस तरह वाइरस नजर नहीं आता ये जो बात है शंखनाद की मैं बहुत गर्व से कह सकती हूँ कि हम सनातन धर हम इंदुस्तान में जन्मे हैं और हम जानते हैं कि घर में कोई भी शुब काम होने से पहले शंख नाद होता है या जब हम यूद पर जाया जाता था कुराने जमाने में जब कभी यूद पर जाया जाता था तब भी शंख का नाद करके दुश्मन को चेताया जाता था कि हम त शुक्रियादा करने की जो सला हमारे प्रथान मंत्री जी ने दी थी उसका ये तीसरा जो मैं फाइदा देख पा रहे हूं वो ये कि जब एक वक्त पर आसपास के सभी लोग जबकि हम सोशल डिस्टेंसिंग में हैं जबकि हम एक दूसर से दूर रह रहे हैं अपने अपने घर पर निकलेंगे और एक सेफ दूरी रहेगी लेकिन उसके बावजूद भी जब वो तालियां बजाएंगे या शंक नाद करेंगे तो वो सब एक ही सूत्र में अपने आपको जुडा हुआ पाएंगे ऐसा मैसूस होगा कि हम सब इस महामारी इस मुसीबत के वक्त में घर में अकेले नहीं बैठे हैं हम सब एक ही प्रॉबलम से जूज रहे हैं एक ही मुसीबत से गुजर रहे हैं लेकिन एक साथ है एक पॉजिटिविटी है एक उमीद है एक जाग रुकता है और जब एक दूसरा को देखेंगे पड़ोसी आपस में मुस्कुराएंगे एक देखके ही सुकून मिल जाता है जी मैं बात कर रही हूँ अब दिये की दिये जलाने की हमारे प्रधान मंत्री जी ने फिर से हमें सुझाल दिया है 5 अपरल को रात 9 बजे दिये जलाने का दिया जलाने का किसी पतरा से रौशनी करने का और जब से हमारे प्रधान मंत्री जी वक्ते घरों में बंद हैं एक दूसरे से मिल नहीं पा रहे हैं और दिन पर दिन परिशानियां बढ़ती जा रही हैं कामकाजी लोगों की भी और हर तरह से तो एक पॉजिटिव उदेश्य देखे कि कुछ दो-चार दिन बाद हमारे प्रथान मंतिरी ने खाये कि हम अपने घ एक करेव रकरती से की हमें इस मुसीबत से मुक्ती मिले हमें अपने आसपास के डायरे की जो भी अशुद्धियां हैं उसको जला कर भस्म करती है और उसके रोशनी दिल में पवित्र और खुशी का एहसास दिलाते हैं जब भी आप एक दिया जलाते हैं उसके साथ आपके अंदर एक विश्वास जागता है और हमारे पर्षान मंतरी ने इसी तना से हमें एक के संदेश दिया है कि दिया हमारे पास बहुत रिच कलचर है हमारे कलचर ने हमें शंकनाद धीपदान आप वह बहुत कुछ ऐसे परंपरा और दी हैं कि हम भूल जाते हैं तो उनको याद दिलाने के लिए आज हमारे पास हमारे पथान मंत्री भी है तो अपने एक्सपिरेंस से नीचे कमेंट करके बताएगा आपको कैसा लगा यह दिया जला कर आज तो घर में हमेशा के तरह शाम की पूजा होती है लेकिन आज मैंने 4.30 पे घर के अंदर दिया जलाया और बाहर दिया जलाया मैं हमेशा यही चाओंगे कि हिंदुस्तान का सितारा बुलंद रहे तो उसके लिए जरूरी है कि हम एक सूतर में बंदे और जो लोग कड़वाहट घोलते हैं या जो लोग ऐसे वातवरण को दूशित कर रहे हैं हम उनको नदर अंदास करें उनका साथ ना दे और अपनी रोशनी इतनी जादा कर ले कि सारा अंदकार मिट जाए तो रखें अपना खयार और एक दूजे कभी